हेलो एवरीवन, एनिमल्स मूवमेंट्स के बारे में हम पढ़ रहे थे और अभी तक हम रेप्टाइल्स में सांप के बारे में हमने थोड़ा सा डिटेल में पढ़ा था और सांप के बारे में ये भी जाना था कि सांप के जो स्केल होते हैं वो बहुत ज़्यादा रफ़ होते हैं और उसके रफनेस की वजह से जो रफ़ ग्राउंड होता है, रफ़ ग्राउंड में वो आसानी से ग्रिप बना पाता है अपना, और ग्रिप बनाने की वजह से जो है आसानी से रफ़ सरफेस से ये मूव कर पाता है। लेकिन ग्राउंड जो बिल्कुल स्मूथ सा ग्राउंड होता है उस पर जो है सांप को चलने में थोड़ी सी मुश्किल होती है, क्योंकि जो स्केल होता है उनका वो अच्छे से ग्रिप नहीं बना पाता है स्मूथ सरफेस पे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, बर्ड्स के बारे में पढ़ते हैं। बर्ड्स के बारे में सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है, most birds do not weigh much compare to their size because their bones are light and hollow. तो बर्ड्स जो हैं, बर्ड्स आपको पता है कि बहुत हल्के होते हैं। उनके हल्के होने के पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि उनके जो बोन्स होते हैं वो बहुत हॉलो होते हैं। हॉलो मतलब खोखले होते हैं और बहुत हल्के भी होते हैं। ठीक है, उनके बोन्स के ही ऊपर, बोन्स ही रिस्पॉन्सिबल हैं इनके लाइट वेट होने के। जैसे हम इंसानों में भी बहुत ज़्यादा लोग जो होते हैं जो फैट नहीं होते, स्टिल उनका वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो क्यों होता है उनका वेट ज़्यादा? क्योंकि उनके जो बोन्स हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे, बहुत ज़्यादा, उनका जो बोन होगा बहुत ज़्यादा मोटा होगा, थिक होगा। ठीक है, उनका बोन हॉलो नहीं होगा। ठीक है, अगला पॉइंट है the boat shaped body and a pair of wings attach to powerful muscles help them to fly. तो इनका जो शेप होता है वो बोट के जैसा थोड़ा सा होता है। आपने देखा होगा ऐसे करके उनका शेप होता है। ठीक है, ऐसे कुछ शेप होता है इनका। तो ऐसा शेप क्यों होता है? ताकि हवा जो आए, हवा आसानी से इनको क्रॉस कर जाए, इनको जो है टकराए नहीं। ठीक है, हवा जो आएगा वो इनको टकराएगा नहीं, आराम से इनको क्रॉस कर जाते हैं। हवा को ये चीरते हुए मतलब आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा मैं कहना चाह रहा हूँ। ठीक है, तो boat shaped body and pair of wings, इनके जो विंग्स होते हैं इनके पावरफुल मसल्स से जो जुड़े होते हैं, इनके साइड में विंग्स लगे होते हैं ना, वो क्या करते हैं, वो हेल्प करते हैं इनको फ्लाई करने में। ठीक है, अगला पॉइंट है they use their webbed feet to swim in water. बहुत सारे ऐसे बर्ड भी हैं जो वाटर में स्विम करते हैं। ठीक है, तो वो स्विम क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि उनका जो फीट होगा वो वेब्ड शेप होगा। ठीक है, जैसे वो हो गए स्वान हो गए, स्वान हो गया ना, बत्तख वगैरह हो गए। ठीक है, तो बत्तख का आप पैर देखोगे तो वो भी वेब्ड शेप होता है। जैसे हमने डिस्कस किया था फ्रॉग का, फ्रॉग का जो फ्रॉग के जो लेग फीट होते हैं वो वेब्ड शेप होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। बहुत सारे ऐसे आपने देखे होंगे जो white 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 colour के जो बर्ड्स होते हैं वो पानी के, पानी में एक पनडुब्बी करके एक चिड़िया होती है, आपने नाम सुना होगा। आप इसमें जो है आप अपनी तरफ से कंट्रीब्यूशन दे सकते हो, आप बता सकते हो और कौन ऐसे कौन से बर्ड्स हैं जो पानी में आराम से स्विम कर पाते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। मैमल्स, मैमल्स, मैमल्स हमने पहले भी पढ़ा हुआ है मैमल्स क्या होते हैं। अब इनके लिम्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। Mammals have four limbs, the front legs are called fore limbs and the back legs are called hind limbs. Hind limbs हमने फ्रॉग का पढ़ा था, हिंड लिम्ब जो होता है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। तो ये, ये टर्म्स ही आपको याद रखना है, fore limb and hind limb, ठीक है। तो जो सामने के जो पैर होते हैं उनको फोर लिम्ब बोलेंगे और जो पीछे के पैर होंगे इनको हिंड लिम्ब बोलेंगे। क्लियर है? अगला पॉइंट कह रहा है some mammals use their limbs to walk, to run and to hop while others use their legs to burrow और स्विम, ठीक है। तो कुछ सारे मैमल्स, अलग-अलग मैमल्स, अलग-अलग तरीके के मैमल्स अलग-अलग तरीके के काम करते हैं, ठीक है। तो कुछ लिम्स जो है वॉक करने के लिए, कुछ अपने यूज़ का, लिम्स का यूज़ क्या करते हैं, वॉक करने के लिए, रन करने के लिए और हॉप करने के लिए, और कुछ क्या करते हैं बरो करने के लिए या फिर स्विम करने के लिए। क्लियर है? स्विम करने के लिए कौन से, जैसे हम खुद, हम जो इंसान होते हैं, होते हैं हम तो स्विम ही कर पाते हैं, बहुत सारे हम लोगों में हम सीख भी लेते हैं, और ऐसे भी मैमल्स हैं जो पानी में भी रहते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम आगे शायद पढ़ेंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, ह्यूमन बीइंग्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। मैमल्स, चूँकि हम मैमल्स में आते हैं तो ह्यूमन बीइंग्स के बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना बनता है, ठीक है। ह्यूमन बीइंग्स के बारे में क्या हम, अ, सीख रहे हैं, सीखेंगे। जैसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि they use their legs to walk and stand erect. ये अपने लेग्स का जो यूज़ करते हैं, जो एक तो फोर लिम्स थे और एक हिंड लिम्स थे, तो अगर हम, अ, एक तरीके से जो नीचे के जो पैर हैं इसको हम हिंड लिम्स बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो हिंड लिम्स का ये यूज़ कर रहे हैं वो उसकी वजह से वो क्या हो पा, क्या कर पा रहे हैं, उसकी वजह से ये वॉक कर पा रहे हैं और सीधा खड़ा हो पा रहे हैं। अगर इनके पैर नहीं होते, हमारे दो पैर नहीं होते, तो हम सीधा खड़ा नहीं हो पाते, बाकी सारे जानवर सीधा खड़ा नहीं हो पाते, या फिर अगर होते भी हैं तो कुछ देर के लिए वो कंटिन्यूसली बहुत देर तक सीधा खड़ा नहीं हो सकते। क्लियर है? अगला पॉइंट कह रहा है the legs and feet support the body weight and help them to move. तो लेग्स और फीट, फीट मतलब जो होता है पैर के पंजे जो होते हैं, ठीक है। तो legs and feet support the body weight and help them to move. तो हमारे जो पैर होते हैं और हमारे फीट होते हैं ये हमारा बॉडी वेट को सपोर्ट करते हैं और हमें जो है मूव, आगे मूव करने के लिए या फिर पीछे मूव करने में सपोर्ट करते हैं, ठीक है।
अगला पॉइंट कह रहा है the hand has four fingers and a thumb. एक हाथ में हमारे चार उंगलियां होती हैं और एक अंगूठा होता है। The well developed brain and hands have made it possible for man to build houses, machines, computers, E T C etcetera. तो हमारा जो इंसान की सबसे खास बात क्या है, सबसे ज़्यादा दिमाग वाला कौन है? इंसान है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा दिमाग वाला क्यों इंसान है? क्योंकि इंसान का जो दिमाग है सबसे ज़्यादा डेवलप्ड है, सबसे अच्छे से किसी का डेवलप्ड ब्रेन है तो वो है इंसान। और हमारे, हम इंसानों के पाँच, पाँच जो है उंगलियां भी होती हैं, उनमें चार उंगलियां होती हैं और एक अंगूठा होता है। तो हमारा स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि हम सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट जो है स्पीशीज़ में आते हैं। बस इतना इंटेलिजेंस की वजह से ही हम जो भी आज तक हमने किया है, जो भी इनोवेशंस किया है, जो भी हमने साइंस में डिस्कवरीज़ की हैं, वो सारी चीज़ें क्यों पॉसिबल हो पाई? क्योंकि हमने अपने दिमाग का यूटिलाइजेशन बहुत अच्छे से किया और सही तरीके से किया है, ठीक है। आगे कह रहा है other animals can not do the same as they do not have well developed hands और ब्रेन्स। तो सीधी सी बात है, अगर बाकी सारे, बाकी सारे स्पीशीज़ में कोई भी जानवर अगर हमारे इतना दिमाग वाला होता तो वो भी जो है कंप्यूटर बना रहे होते, वो भी जो है कुछ गेम वगैरह खेलने के लिए कुछ ना कुछ बना रहे होते। तो ऐसे बहुत सारे साइंस में डिस्कवरीज वो भी कर रहे होते, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इंसान ही ये काम कर पा रहा है। उसके पीछे रीज़न क्या है कि जो इंसान का ब्रेन है वो बहुत अच्छे से डेवलप्ड है और इनके जो हैंड वगैरह हैं, इनके फीट हैं, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से, जो है इनकी जो बनावट है बहुत अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा डेवलप्ड फॉर्म में है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, ब्रीदिंग एनिमल्स। अब वो जो इन एनिमल्स को हमने कैटेगराइज किया था शुरू में, ठीक है, वर्टिब्रेट्स में, उन सारों को फिर से वापस हम पढ़ेंगे और उनकी ब्रीदिंग हैबिट्स को हम आ, समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है, all animals need air to live, they take in oxygen. जो भी एनिमल्स हैं, सारे एनिमल्स को एयर की ज़रूरत होती है, एयर के बिना ये ज़िंदा नहीं रह सकते, ठीक है। और एयर से ये लेते क्या हैं? एयर से ये ऑक्सीजन लेते हैं, ठीक है। ऑक्सीजन लेते क्यों हैं? कह रहा है अगला point, the oxygen is burnt in the body to release energy to carry out different activities. Oxygen जब हम अंदर लेते हैं तो ये क्या करता है कि ऑक्सीजन अंदर जाता है और ये बर्न करता है, जलता है, ठीक है। तो जब जलेगा, ये जलता है मतलब जल, जलता है कि जलता है का मतलब यहाँ पे ये नहीं कि जो है ये इसमें आग लग जाती होगी, अंदर कुछ ऐसा प्रोसेस हो रहा है जिसकी वजह से ऑक्सीजन किसी चीज़ में जाके मिक्स हो जा रहा होगा, उसकी वजह से जो है वो एनर्जी रिलीज़ करता है।
और एनर्जी रिलीज़ करेगा तो हमारा बॉडी जो भी एक्टिविटीज़ करता है, क्या क्या उन एक्टिविटीज़ में हम क्या क्या गिन सकते हैं, जैसे हम जो सोचते हैं, हम कुछ बोल रहे हैं, हम जो है सुन रहे हैं, हम आंखें झपक रहे हैं, हमारा जो हार्ट बीट है ये कर ये हार्ट बीट अपना प्रॉपरली काम कर रहा है, और फिर हम जो लंग्स लंग्स के थ्रू जो लंग्स में जो सांसें भर रहे हैं, ऑक्सीजन भर रहे हैं, ये सारे एक्टिविटीज़ जो है वो क्यों, किस चीज़ की वजह से हो रही है? सिर्फ और सिर्फ एनर्जी की वजह से हो रही है, ठीक है। एनर्जी नहीं होता तो इनमें से हम कोई भी एक्टिविटी नहीं कर पाते और इवेंचुअली हमारी डेथ डेथ हो जाती, ठीक है। अगला पॉइंट कहता है the breathing organs are different for different group of animals. तो ब्रीदिंग ऑर्गन्स सारे जानवरों के लिए, सारे ग्रुप्स ऑफ एनिमल्स के लिए अलग अलग होगा, ठीक है। उसके बारे में हम वापस से पढ़ेंगे, ठीक है, सारी चीज़ें डिटेल में पढ़ेंगे, क्लियर है। सबसे पहला आता है इंसेक्ट्स। इंसेक्ट्स क्या के बारे में क्या कह रहा है? Insects have a network of air tubes called trachea, ठीक है, trachea which run along across the whole body. तो एयर ट्यूब्स को क्या बोलते हैं? ट्रैकिया। वो इनके पूरे के पूरे बॉडी में, वो पूरे के पूरे बॉडी के थ्रू होते हुए जाता है ट्रैकिया, ठीक है। ट्रैकिया आपको याद रखना है। The air enters through holes called spiracles found along the side of body. अब जो है एयर अंदर बॉडी के अंदर घुसता कैसे? इसमें तो ट्यूब्स तो हैं इंसेक्ट्स के अंदर, जिसके थ्रू जो है पूरा का पूरा एयर अंदर रन कर रहा है, ठीक है। लेकिन बॉडी के अंदर घुसने के लिए छोटे छोटे होल्स होते हैं, ठीक है। कहाँ पे होते हैं? साइड ऑफ बॉडी। इनके जो बॉडी के किनारे किनारे होल्स होते हैं, उन उन होल्स को क्या बोलते हैं? स्पिरेकल्स। तो इस जो है इंसेक्ट्स से आप दो टर्म्स आप याद कर सकते हो, एक तो ट्रैकिया और एक स्पिरेकल्स। ट्रैकिया क्या होते हैं? जो एयर ट्यूब्स होते हैं जो इंसेक्ट्स के अंदर होते हैं उनको ट्रैकिया बोला जाता है। और जो जहाँ जो इनके होल्स होते हैं इनके बॉडी के साइड साइड में, जिसके थ्रू अंदर जा रहा है एयर, उनको क्या बोलते हैं? स्पिरेकल्स। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब अगला आता है फिश। फिश के बारे में हम पढ़ेंगे। फिश में सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि fish breathe the oxygen dissolve in water. सीधी सी बात है, ये फिश तो बाहर आ नहीं सकते, फिश जैसे ही बाहर आएंगे वैसे डेथ हो जाएगी इनकी। तो ये ऑक्सीजन कहाँ से लेंगे? पानी में जो घुला हुआ ऑक्सीजन होता है वो लेते हैं ये। दे ब्रीथ थ्रू गिल्स, जो इनके गलफड़े होते हैं जो साइड साइड में उनके होते हैं, उसकी वजह से ये जो है सांस ले पाते हैं। अगला पॉइंट कह रहा है gills take in oxygen and give out carbon dioxide. Gills जो होते हैं वो क्या करते हैं? ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ते हैं। जैसे हमारा नाक होता है, नाक क्या करता है? ऑक्सीजन अंदर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालता है। बिल्कुल ऐसे ही गिल्स भी काम करते हैं, गलफड़े जो होते हैं, ठीक है। इनके जो मछलियाँ होती हैं उनके साइड में होते हैं, When water enters through the mouth the gills close. तो जब पानी इनके मुंह के अंदर घुसता है वैसे गिल्स बंद हो जाते हैं। As the mouth closes the gills open so that the water passes over the gills. तो जैसे ही माउथ बंद होगा वैसे ही गिल्स ओपन हो जाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जब गिल्स ओपन रहेंगे तो माउथ बंद होगा, और जब माउथ ओपन रहेगा तो फिर गिल्स बंद रहेंगे। और जैसे ही गिल्स बंद, जैसे गिल्स ओपन होंगे तो जो है वाटर जो है पास कर जाता है गिल्स के थ्रू, क्योंकि अब जो है पानी की ज़रूरत तो है अंदर है नहीं। पानी की ज़रूरत तो सिर्फ और सिर्फ इसलिए थी क्योंकि सांस लेना था, एयर जो था वो वो अंदर लेना था, खींचना था। जब एयर अंदर खींच लिया तो अब पानी की ज़रूरत नहीं है, तो पानी को वापस बाहर निकाल देता है गिल्स के through. The gills absorb the oxygen, ठीक है, गिल्स जो है ऑक्सीजन भी एब्जॉर्ब करते हैं। तो आज यहीं पे रहने देते हैं, बाकी नेक्स्ट टाइम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.